विशेष सेगमेंट की, जिसका नाम है ट्रेड का चौका। तो चलिए रवि, सबसे पहले मैं आपके पास ही आता हूं। बताइए, ट्रेडिंग के लिहाज से बड़ा महत्वपूर्ण दिन है आज, इसलिए आज तो हर ट्रेड बड़ा मायने रखता है। बताइए, शुरुआती दौर में कहां मौके देख रहे हैं?
देखिए, आज मैंने गलत शर्ट पहन ली है प्रशांत जी। आज बेरिश कैंडल बना दी है, लेकिन थोड़ी बेरिश कम है। मुझे आज ग्रीन पहनना चाहिए था, बट शायद समहाउ थोड़ी मिस्टेक हो गई। इस समय मार्केट ग्रीन ही ग्रीन है और आप ग्रीन ही चलाइए। बाय NHPC करंट लेवल पे सामने जो आ रहा है बाय करिए। वैसे देते देते तो बढ़ा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। 115 के लक्ष्य और मंडे ट्यूसडे में आएंगे तो शायद 115 छूते हुए नजर आ जाएंगे। तो मुझे लगता है कि सेफ स्टॉक लेते हैं और इसको बाय कर लीजिए। दूसरा स्टॉक भी बाय का ही है, वो है मोइल। हालांकि कोल इंडिया बढ़ गया, इसलिए मैंने मोइल की तरफ सफर करना शुरू किया और इस समय करंट लेवल पर करते हैं बाय। अपसाइड टारगेट होगा 530 रुपए का, स्टॉप लॉस भी यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो 480 रुपए का। दो सेफ बेट। हालांकि stocks बहुत है, लेकिन अभी फिलहाल ट्रेड के चौके में छक्का मारते हुए ये दो स्टॉक।
ठीक है, तो मॉयल और इसके साथ ही NHPC पर दांव लगाया है रवि ने। बढ़ते हैं आगे और कुणाल, आप बताइए, आपका फोकस क्या है, आपकी रणनीति क्या होगी?
वह रणनीति मेरी पॉजिटिव साइड की है। सबसे पहला जो स्टॉक है दीपक फर्टिलाइजर है, खरीदारी करके चलने की सलाह है दीपक में। टारगेट की बात कर लेते हैं, जो लेवल यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में दीपक फर्टिलाइजर में, उसमें सबसे पहला जो लेवल है वो है 598 का टारगेट है, दूसरा है 630 का टारगेट है। तो दीपक फर्टिलाइजर 555 के एसएल के साथ खरीदारी करके चलने की सलाह है। और दूसरा जो स्टॉक है एटीजीएल है, जिस हिसाब से फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है, लाइकली चांसेस है कि ये स्टॉक में आने वाले दिनों में एक अच्छी खासी मोमेंटम देखने को मिल सकती है। जब मैंने ये स्टॉक सेंड किया था तो 997 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था, अभी स्टॉक 1015 1020 के अराउंड है। नो वरी, फिर भी ये स्टॉक में हमें खरीदारी करके चलने की सलाह है। टारगेट मैं यहाँ पे रिवाइज करा देता हूँ, क्योंकि मेरा पहला टारगेट ही 1025 का था, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा टारगेट रिवाइज करके चलूंगा। सेम एसएल पे, सेम एसएल के साथ हमारा जो पहला टारगेट होगा वन हजार, वन जीरो सिक्स फाइव होगा और दूसरा टारगेट जो होगा वो सीधा 1100 का होगा। सो मोमेंटम पॉजिटिव साइड की ही है। एटीजीएल खरीदारी करके चलिए विद एसएल 965, पहला टारगेट 1065, दूसरा टारगेट 1100।
ठीक है, तो दोनों ही stocks पर खरीदारी की राय। एक है अदानी टोटल गैस, जहां पर 1065 से 1100 रुपए प्रति शेयर का लक्ष्य, और दीपक फर्टिलाइजर पर भी खरीदारी की राय आपके तरफ से। आगे बढ़ते हैं, कुछ और stocks और सेक्टर्स की चर्चा करते हैं। तो रियल एस्टेट सेक्टर पर नजर डालते हैं। निफ्टी रियल एस्टेट इंडेक्स सबसे बड़ा सेक्टोरल गेनर है आज के ट्रेडिंग सेशन में। ब्रिगेड एंटरप्राइजेस को देखिए तो करीब पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी इसमें दिखी है। कुछ दिनों पहले नतीजे आए थे, नतीजे काफ़ी अच्छे थे और वो खरीदारी कंटिन्यू होती हुई नजर आई। आज के ट्रेडिंग सेशन में भी पाँच परसेंट की तेजी ब्रिगेड एंटरप्राइजेस पर दिखी है। इसके अलावा Prestige Estates, Lodha, Phoenix Mills तीनों ही stocks में भी दो परसेंट से ज्यादा की तेजी है। रियल एस्टेट stocks पर एक राय ले लेते हैं। रवि जी, आपसे पूछना चाहूंगी, चारों ही रियल एस्टेट stocks पर क्या राय बनती है? ब्रिगेड, प्रेस्टीज, लोढ़ा और फीनिक्स।
देखिए, आपने तो आज टॉप पे चौके पे छक्का ही मार दिया। ये सारे stocks अच्छे बढ़े हुए हैं, लेकिन एक छो-, एक छोटा स्टॉक भी है जिसमें अग्रेशन है, शायद लोग आ, देख रहे होंगे, वो है जे कुमार इंफ्रा। इस समय तेरह पर, चौदह परसेंट बढ़ा हुआ है, लेकिन सर यहाँ चढ़ने की गलती मत करना, क्योंकि इस समय इस स्टॉक में काफी अच्छा मोमेंटम बन चुका है, यहाँ से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इसलिए अभी थोड़ा अवॉइड रखें। लेकिन हाँ, अगर जिन लोगों ने बाय किया हुआ है उनके लिए टारगेट अगर देखते हैं तो मुझे लगता है कि जे कुमार इंफ्रा इस समय जो अभी चाल में उसमें सात सौ पैंसठ जाएगा। अब आ जाते हैं प्रेस्टीज की आपने बात करी। देखिए, जितने भी रियल्टी stocks हैं इनका लास्ट जो एक महीना कहें, हफ्ता कहें, वो ये सिर्फ आपका ये यही टाइम है, यानी कि मिड ऑफ जून के बाद से इन stocks में अच्छी खासी पिटाई और प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। तो अभी का जो मोमेंटम इसको एंजॉय कर लीजिए, टॉप आउट बनने दीजिए मार्केट को और प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ फोकस करें। लोढ़ा की बात करें, देखिए इस समय अपवर्ड ट्रेंड है, तेरह सौ अस्सी तक के लेवल आपको दिखाई देंगे और लोअर साइड पे यहाँ पर रिस्क अगर देखते हैं तो तेरह सौ तीस का है। तो मुझे ऐसा लगता है कि बाइंग मोमेंटम तो अभी और बढ़ेगा और ओवरऑल जो सिनेरियो यहाँ पर, अ, रियल एस्टेट का है वो अभी सिर्फ पंद्रह जून तक मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बाइंग मोमेंटम रहेगा, उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग होगी, तो इस बात का ध्यान रखें।
ठीक है, तो ये राय थी रियल एस्टेट stocks पर। इसके अलावा एक एफएमसीजी मेजर की बात करते हैं, टाइटन। उनका आज एनालिस्ट डे मीट थी और कुछ इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट कमेंट्री निकल कर आई है एफ वाई ट्वेंटी सेवन के लिए। उन्होंने अपने टारगेट्स रखे हैं। आई केयर बिजनेस की बात करें तो दो हज़ार करोड़ का रेवेन्यू कंपनी देखती है एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक और बारह परसेंट के ईबिट मार्जिन्स कंपनी रिपोर्ट करना चाहती है। इसके अलावा ज्वेलरी सेगमेंट की भी बात करते हैं, यहाँ पर पंद्रह से बीस परसेंट का रेवेन्यू सीएजीआर कंपनी अचीव करना चाहती है और दस से ग्यारह परसेंट का मार्केट शेयर। तो काफ़ी अच्छे एम्बिशन और मीडियम टर्म आउटलुक रखा है उन्होंने एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए। तो अच्छी मैनेजमेंट कमेंट्री के चलते स्टॉक में भी आज अच्छी खासी तेजी दिखी है। कुणाल, आपकी क्या राय रहेगी टाइटन पर?
मैं टाइमिंग के लिए मैं अवॉइड करके चलने की सलाह दूंगा। नीचे में बत्तीस सौ तीस के अराउंड एक काफी अच्छा सपोर्ट आ रहा है, लेकिन कोई कंफर्मेशन नहीं मिल रहा है स्टॉक में अभी फिलहाल एक बुलिश मोमेंटम का। तो मैं कहूंगा कि ये आपके वॉच लिस्ट में जरूर से होना चाहिए, लेकिन खरीदारी फिलहाल नहीं करनी चाहिए। एक बार अगर कंफर्मेशन मिल जाता है तो ही हम खरीदारी करके चलेंगे। सो ये आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर रखिए। कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में अगर ये स्टेबल हो जाता है और वहीं से अगर बुलिश कंफर्मेशन मिलता है तो काफी अच्छे रिस्क रिवॉर्ड के साथ ये स्टॉक में हम पोजीशन बना के चल सकते हैं।
चलिए, तो ये है नज़रिया इन stocks पे, और कुछ और stocks पे भी आपका पे राय लेते हैं। रवि, ज़रा जियो फाइनेंस पर राय दीजिए। जियो फाइनेंस ऐप लॉन्च हुआ है, तो ज़रा बताइए कि फ़िलहाल यहाँ से कैसा लग रहा है। इसके अलावा ख़ास तौर पे आज पीवीआर की भी, भी चर्चा कर लेते हैं, PVR Inox की। चूँकि आज सिनेमा लवर्स डे है, आज 99 में टिकटें जो हैं, हालांकि बहुत बड़ा एक्शन इसकी वजह से पीवीआर के स्टॉक में नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन बताइए इन दोनों ही stocks पे क्या नज़रिया आपका होगा?
प्रशांत जी, मूवी की कुछ टिकट आप भी लीजिए और आ, हमें भी भेजिए तो शायद थोड़ा सा कुछ देखा जाए, लेकिन फिलहाल अभी ये कहूंगा कि पीवीआर पे सिर्फ मूवी देखने जाइए, स्टॉक खरीदने की गलती मत करिएगा, नहीं तो जितना डिस्काउंट पा रहे हैं वो डिस्काउंट वहां पर दे के आएंगे और वो स्टॉक से निकल जाएगा। यानी कि अभी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग है, 1280 के नीचे अगर जाता है ये स्टॉक तो थोड़ा और गिरावट हो सकती है, और अभी चल रहा है 1312 के पास, तो मतलब थोड़ा दिन दो एक दिन अभी छोड़ दीजिए इस स्टॉक पे, अग्रेशन मत दिखाइए, मूवी का एंजॉय करिए, वो ज्यादा अच्छा है। दूसरा स्टॉक आपने यहाँ पर चर्चा करी थी, अब दूसरे स्टॉक की तरफ जाए, देखिए ये अच्छा स्टॉक है। आप यही तो आपकी खास बात है कि आप बीच में मौका नहीं देते और मैं तुरंत देखने लगता हूँ कि कौन सा स्टॉक आज मुझे प्रशांत जी देने वाले हैं। आर एन डी करनी पड़ती है तो इससे 346 पे बढ़िया लेवल पे मिल रहा है, 380 दिखा करके ये दिखा दिया इस स्टॉक ने कि मैं उतना तो दोबारा भी जा सकता हूं, तिबारा भी जा सकता हूं। तो करंट लेवल पर बाय की राय है, बिल्कुल चिंता की जरूरत नहीं। 320 है, क्वांटिटी डबल कर लीजिए, अपसाइड टारगेट 380 रुपए का। और जो ये इलेक्शन थीम हो या ऐसे कुछ स्टॉक हो उनमें ये भी आप शामिल करके चल सकते हैं।
तो ये वो स्टॉक हैं जिनमें सिर्फ जियो फाइनेंस पसंद आता हुआ पीवीआर से दूर रहने की सलाह इस वक्त रवि से मिलती हुई। कुणाल, मैं आपके पास आना चाहूंगा। केमिकल स्पेस से ज़रा देखिए, एक्सेल इंडस्ट्रीज में आज हम देख रहे हैं कि लगभग 8% की तेज़ी नज़र आ रही है। इसके अलावा कुछ बैंकिंग stocks को भी आपके सामने लाते हैं, केनरा बैंक और बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ आईओबी, इन तीनों में अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। बताएं क्या नज़रिया बन रहा है आपका?
वेल, जितने भी आपने स्टॉक की बात की उसमें से केनरा बैंक की बात कर लेते हैं। जिस हिसाब से केनरा बैंक फिलहाल ट्रेड करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है, इतना नहीं, अगर मैं बात करूं कल के सेशन की, कल भी हमने केनरा बैंक के ऊपर डिस्कशन किया था, तब केनरा बैंक का तकरीबन तकरीबन वन एक सौ सत्रह के अराउंड ट्रेड कर रहा था और हमने 125 का टारगेट दिया था। तो मेरा जो टारगेट है वो उसी लेवल पे है, 113 के एसएल के साथ खरीदारी करके चलने की सलाह है। 125, 132 का टारगेट केनरा बैंक में हमें देखने को मिल सकता है। और आपने एक्सेल इंडस्ट्रीज की भी बात की, जिस हिसाब से स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। मुझे ऊपर की मोमेंटम तो डेफिनेटली देखने को मिल रही है, लेकिन खरीदारी करने के चलने की सलाह नहीं है क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड अभी फिलहाल उतना प्रॉपर नहीं है। तो जिनके पास ऑलरेडी पोजीशन बनी है उनके लिए है, होल्ड कीजिए। 1135 का पहला टारगेट है और 1135 जैसे ही ब्रेक होगा ये काउंटर में आने वाले दिनों में 1250 तक के भी लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। और केनरा बैंक के साथ साथ आपने कुछ और स्टॉक के भी नाम लिए थे, जहां पे मैं कहूंगा कि एक स्टॉक और है जहां पे मुझे मोमेंटम लग रही है, इंडियन बैंक। नो डाउट पिछले चार पांच दिनों से लगातार साइडवेज मोमेंटम पे है, बट वीकली चार्ट पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया है एंड uh, मुझे उसके बेस पे अच्छे खासे मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल रही है। 573 के अराउंड स्टॉक फिलहाल ट्रेड कर रहा है, आप खरीदारी करके चल चल सकते हैं। लोअर लेवल पे जो हम यहाँ पे एसएल मेंटेन करके चलेंगे वो है 550 का। टारगेट की बात कर लेते हैं तो पहला टारगेट 592 का है, 592, और वो जैसे ब्रेक होता है 622 तक के भी टारगेट हमें ये स्टॉक में आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं।
तो ये राय थी।